हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer Classes में। Quiz abhyaas हम देखेंगे इस वीडियो में कक्षा सातवीं का गणित का वीक है इकतीस और डेट है पाँच दो दो हज़ार बाईस। तो सातवीं की गणित के क्वेश्चन देखेंगे, बारह प्रश्न हैं इस वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। क्वेश्चन नंबर एक है, दिए गए त्रिभुज की रचना के लिए किस सर्वांग समता का प्रयोग होगा? तो देखिए यहाँ पर दो कोण दिए गए, तीसरा कोण नहीं है, एक भुजा दे रखी है, तो दो कोण और एक भुजा, यानी कि A S A, option number एक सही होगा, एंगल साइड एंगल। दूसरा प्रश्न देखिए, त्रिभुज वाई एस की रचना करने के लिए कोण ई साठ डिग्री, एस पैंतीस डिग्री और कोण और ई एस सात सेमी, छात्र ए और बी का कार्य इस प्रकार है। तो यहाँ पर कुछ चरण दे रखे हैं, आपको पढ़ने हैं। चरण एक, छात्र ए का एक रेखाखंड ई एस खींचिए जिसकी लंबाई सात सेमी हो। चरण दो है, रेखा ई एस से किरण ई जे और एस के बनाकर क्रमशः साठ डिग्री और पैंतीस डिग्री का कोण बनाइए। चरण तीन है, ई जे और एस के प्रतिच्छेद बिंदु को बिंदु वाई के रूप में चिन्हित कीजिए। छात्र बी, चरण एक, किसी भी लंबाई की किरण एस जेड कीजिए। चरण दो, एस जेड के साथ पैंतीस डिग्री कोण बनाते हुए एक किरण एस यू बनाइए और किरण एस यू पर एक बिंदु ई इस तरह खींच चिन्हित कीजिए कि ये सात सेमी हो। चरण तीन है, ई पर साठ डिग्री का कोण बनाते हुए एक किरण खींचिए जिसमें ई एस किरण एस जेड को वाई पर काटती हो। किसका कार्य सही है? तो यहाँ दोनों का ही कार्य सही है, छात्र ए और बी, ऑप्शन नंबर तीन सही है। फिर एक रेखाखंड देखिए, ए पी बराबर पाँच सेमी है। त्रिभुज टी ए पी की रचना करने के लिए पहला चरण है, कोण ए पचास डिग्री, कोण पी पैंसठ डिग्री और ए पी पाँच सेमी दिखाया गया है। चरण एक है, पाँच सेमी रेखाखंड लंबाई का एक रेखाखंड ए पी खींचिए, सत्य असत्य बताइए। अगला चरण क्या होना चाहिए? बिंदु ए पर रेखाखंड ए पी के साथ पैंसठ डिग्री का कोण बनाते हुए किरण ए एम खींचिए। सही उत्तर यहाँ पर होगा असत्य। क्या चाहिए? अगला प्रश्न है, किसी दिए गए त्रिभुज के दो कोण और एक भुजा क्रमशः साठ डिग्री, चालीस डिग्री और पाँच सेमी है। नीता का कहना है कि इसकी रचना करने के लिए ए एस ए प्रतिबंध का प्रयोग करना होगा, क्या वह सही है? तो हाँ, इसका उत्तर है हाँ। अब देखिए यहाँ पर त्रिभुज बना रखे हैं, पी पर अस्सी डिग्री और क्यू पर सत्तर डिग्री का कोण है और पी क्यू बारह सेमी दिया है। किरण त्रिभुज पी क्यू आर की रचना कर रही है जिसमें पी क्यू बारह सेमी, कोण पी अस्सी डिग्री और कोण और आर तीस डिग्री है। वह पहले त्रिभुज का कोण योग गुण का उपयोग करके कोण क्यू सत्तर डिग्री गणना करती है। फिर वह बारह सेमी लंबाई का एक रेखाखंड पी क्यू खींचती है और पी क्यू के साथ एक किरण पी एक्स खींचती है जो अस्सी डिग्री का कोण बनाती है। फिर वह पी क्यू के साथ एक किरण क्यू वाई खींचती है जो सत्तर डिग्री का कोण बनाते हुए किरण पी एक्स को प्रतिच्छेद करती है। उसे प्रतिच्छेद बिंदु का किस से चिन्हित करना चाहिए? तो आंसर होगा बिंदु आर से। यहाँ पर देखिए एल एम दिया है आठ सेमी, गणेश एक समकोण त्रिभुज के एल एम की रचना कर रहा है जो एल पर समकोण है, जिसमें एल एम आठ सेमी और के एम दस सेमी है। ऐसा करने के लिए वह आठ सेमी लंबाई का एक रेखाखंड एल एम खींचता है और फिर एल एम के लंबवत एल पर एक किरण टी एल टी खींचता है। उसका अगला चरण क्या होना चाहिए? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दो, एम को केंद्र मानकर एल टी किरण पर दस सेमी त्रिज्या का एक चाप खींचिए या किरण एल टी को बिंदु के पर काटता है। अगला प्रश्न देखिए चित्र के माध्यम से। प्रिया एक समकोण त्रिभुज एच डी एस की रचना कर रही है जो डी पर समकोण है, जिसमें एच डी आठ सेमी और एच एस सत्रह सेमी है। उसने आठ सेमी लंबाई का एक रेखाखंड एच डी खींचा और फिर बिंदु डी पर एच डी के लंबवत एक किरण डी डब्ल्यू खींची। उसके अगले चरण के लिए चाप की त्रिज्या क्या होनी चाहिए जिसे एच को किरण डी डब्ल्यू पर केंद्र के रूप में खींचने की आवश्यकता है? सही उत्तर होगा सत्रह सेमी, ऑप्शन नंबर तीन। समकोण त्रिभुज की रचना में त्रिभुज पी बी एच एच पर समकोण है, जहां एच बी सात सेमी और पी बी पच्चीस सेमी है। एक छात्र दिखाए गए चरणों का पालन करता है। चरण एक, सात सेमी लंबाई का एक रेखाखंड एच बी खींचिए। चरण दो, एच बी के लंबवत एच पर एक किरण एच वाई खींचता है। चरण तीन, किरण एच वाई को बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करने के लिए पच्चीस सेमी त्रिज्या के केंद्र के रूप में बी के साथ चाप खींचिए। अगले चरण में आवश्यक त्रिभुज बनाने के लिए क्या जोड़ना चाहिए? तो आंसर होगा पी और बी, ऑप्शन नंबर दो। निम्नलिखित चरण एक समकोण त्रिभुज एबीसी की रचना को दर्शाता है जो बी पर समकोण है, जिसमें बी सी तीस सेमी और ए सी पचास सेमी है। चरण एक है, तीस सेमी लंबाई का एक रेखाखंड बी सी खींचिए। चरण दो, बिंदु बी पर बी सी पर लंबवत एक किरण बी जेड खींचिए। चरण तीन है, सी को केंद्र मानकर बी जेड को प्रतिच्छेद करते हुए पचास सेमी त्रिज्या का चाप खींचिए। इनमें से कौन सा चरण तीन के लिए सही तर्क देता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक, बिंदु ए को निश्चित करने के लिए ए सी बराबर पचास सेमी। अब देखिए यहाँ पर त्रिभुज है जेड के एल या एल के जेड, साठ डिग्री यहाँ पर कोण खींचा गया है, के एल दस सेमी है। तो एन प्रश्न है त्रिभुज के एल एम की रचना के लिए कुछ चरण दिखाए गए हैं, जहाँ कोण के साठ डिग्री, एल कोण एल पैंतालीस डिग्री और के एल दस सेमी है। चरण एक, दस सेमी लंबाई का एक रेखाखंड के एल खींचिए, देखिए खींचा हुआ है। चरण दो, बिंदु के पर एक किरण के जेड खींचिए जो रेखाखंड के एल के साथ साठ डिग्री कोण बनाती है। चरण दो के पीछे क्या कारण है? आंसर होगा क्योंकि बिंदु एम के जेड किरण पर होना चाहिए। ऑप्शन नंबर दो सही है। अगला देखिए यहाँ पर कोण जे है तीस डिग्री और आर है एक सौ बीस डिग्री, जे आर अठारह सेमी दिया है। तो त्रिभुज जे आर एस की रचना के कुछ चरण दिखाए गए हैं, जहाँ जे आर अठारह सेमी, कोण आर एक सौ बीस डिग्री और कोण एस तीस डिग्री का है। चरण एक, अठारह सेमी लंबाई का एक रेखाखंड जे आर खींचिए। चरण दो है आर को केंद्र मानकर जे आर से एक सौ बीस डिग्री का कोण बनाते हुए किरण आर जेड खींचिए। चरण तीन है जे को केंद्र मानकर जे आर से तीस डिग्री का कोण बनाते हुए किरण जे वाई खींचिए। क्या चरण तीन सही है और क्यों? तो आंसर होगा हाँ, कोण जे तीस डिग्री के रूप में है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित चरण का एक समकोण त्रिभुज पी क्यू आर की रचना को दिखाते हैं, जो क्यू पर समकोण है जिसमें क्यू आर इक्कीस सेमी और पी आर पैंतीस सेमी है। चरण एक है, इक्कीस सेमी लंबाई का एक रेखाखंड क्यू आर खींचिए। चरण दो, बिंदु क्यू पर क्यू आर के लंबवत एक किरण क्यू एस खींचिए। चरण तीन, आर को केंद्र मानकर क्यू एस किरण पर पैंतीस सेमी त्रिज्या का चाप खींचिए। चरण चार है, प्रतिष्ठित बिंदु को पी के रूप में चिन्हित कीजिए। चरण चार के पीछे क्या कारण है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, बिंदु पी किरण क्यू एस पर स्थित है और आर को केंद्र मानकर पैंतीस सेमी त्रिज्या लेकर खींचे गए चाप भी स्थित है। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न पूरे हो गए हैं। सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मैंने इस वीडियो में बता दिए हैं। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे हम अगले वीडियो में।